Hello friends, welcome to my YouTube channel EducaTion ThingS DailY. आज हम लोग सामान्य हिंदी में समास के बारे में पढ़ेंगे, जो जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन लगभग बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आप पहले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। संप्रदाय तत्पुरुष का उदाहरण है। देखिए, संप्रदाय यानी कि यहाँ संप्रदान हो सकता है, संप्रदान तत्पुरुष का उदाहरण। ऑप्शन है राजकुमार, मनमोहन, चंद्रमुखी और यज्ञशाला। देखिए, तो इनमें से यज्ञशाला जो है आपका सही आंसर है। संप्रदान तत्पुरुष, यज्ञ के लिए शाला। संप्रदान में आप जानते हैं इसका होता है के लिए, जैसे कर्ता ने कर्म को करण से, उसी प्रकार संप्रदान में होता है के लिए। ये तत्पुरुष तत्पुरुष के अंतर्गत आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। समास कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है चार, पाँच, छः, सात। तो समास समास हमारे छह प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। विशेषण और विशेष से के योग से कौन सा समास बनता है? ऑप्शन है द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, द्विगु और तत्पुरुष समास। तो देखिए, विशेषण और विशेष इससे हमारा बनता है कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन है, विद्या मंदिर का विग्रह होगा। देखिए, ऑप्शन है विद्या का मंदिर, विद्या के लिए मंदिर, विद्या और मंदिर, विद्या के समान मंदिर। देखिए, तो विद्या मंदिर का विग्रह, विद्या मंदिर मतलब विद्या के लिए मंदिर, तो आपका ऑप्शन है बी, विद्या के लिए मंदिर। अगला क्वेश्चन है, राजा मार्ग का विग्रह होगा। अब देखिए, इसमें राजा मार्ग का विग्रह करना है। आपका ऑप्शन है राजा का मार्ग, राजा और मार्ग, राजा द्वारा निश्चित मार्ग, राजा द्वारा निर्मित मार्ग। देखिए, तो राजा मार्ग मीन्स राजा का मार्ग, यानी कि ऑप्शन ए आपका राजा का मार्ग सही आंसर है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। सूरसागर, पंचानन, दिन भर और चौराहा। देखिए बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास हमारा इनमें से है पंचानन, जो हमारा बहुव्रीहि समास है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
पूर्व पद विशेषण होता है। देखिए तो पूर्व पद किसका इसमें विशेषण होता है? तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास या द्विगु समास। देखिए, पूर्व पद हमारा कर्मधारय समास का होता है। तो पूर्व पद विशेषण हमारा कर्मधारय समास का होता है। अगला क्वेश्चन है, पुत्र रत्न का विग्रह होगा। अब देखिए, ऑप्शन है पुत्र का रत्न, पुत्र और रत्न, पुत्र के लिए रत्न या पुत्र रूप में रत्न। तो पुत्र रत्न का विग्रह सही है इसमें से, पुत्र के रूप में रत्न, ये आपका इसका विग्रह होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कर्मधारय समास किसमें है? ऑप्शन है चक्रपाणि, चतुर्युग्म, नीलोत्पम, माता पिता। तो ये कर्मधारय समास नीलोत्पम, नीलोत्पलम जो है ये आपका कर्मधारय समास है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। निम्न में से अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अव्यय भाव का समास का उदाहरण है। ऑप्शन है दिनकर, दिन दिन, शुभ दिन और दिनांत। तो अव्ययी भाव का आपका इसमें है दिन दिन, दिन दिन यानी प्रत्येक दिन, आपका सही आंसर है दिन दिन। अगला क्वेश्चन है, द्विगु समास का उदाहरण होगा। ऑप्शन है सूरसागर, षटकोण, कुपुत्र, प्रतिवर्ष। हम जानते हैं द्विगु शब्द, द्विगु समास जो है वो उसमें हमेशा नंबर्स का, नंबर्स जैसे कि चौराहा हो गया, इस टाइप के जो भी वर्ड आएँगे जिसमें नंबर्स का गणना हो रही हो तो उसमें हम लोग द्विगु समास होगा। जैसे षटकोण, यानी कि षटकोण होता है छः, छः का कोण, षटकोण। चलिए द्विगु समास का उदाहरण कौन सा है इनमें से? अन्वय, दिन रात, चतुरानन। चलिए सॉरी इसका ऑप्शन चौथा नहीं है, शायद वही इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, इसे आप छोड़ दीजिए। अगला क्वेश्चन है, द्वंद्व समास का उदाहरण होगा। ऑप्शन है नर नारी, राजकुमार, नीलकमल, नरभक्षी। देखिए द्वंद्व समास का उदाहरण है नर नारी। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? ऑप्शन है संधि, समास, अव्यय या छंद। हम जानते हैं दो या दो से अधिक मिलकर बने हुए सार्थक शब्द को हम लोग समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, तत्पुरुष समास किसमें है? ये ऑप्शन में से तत्पुरुष समास किसमें है? दिन रात पीताम्बर प्रतिदिन राजा पुत्र राजपुत्र सॉरी तत्पुरुष देखिए, राजपुत्र, यानी कि राजा के लिए पुत्र। तो इसमें आएगा आपका तत्पुरुष समास, नहीं सॉरी राजा का पुत्र, तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास का उदाहरण होगा इनमें से देखिए, का पुरुष, उच्चा या पुरुष, राजभवन या चक्रपाणि। देखिए आपका राजभवन जो है वो तत्पुरुष समास का उदाहरण होगा। अगला क्वेश्चन है, जिस समास में उत्तर पद प्रधान हो, होने के साथ ही पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेषण विशेष का संबंध भी होता है, उसे कौन सा समास कहते हैं? ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास। देखिए, उत्तर पद प्रधान होने के साथ साथ पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेष विशेषण विशेष का संबंध होता है, ये आपका होता है कर्मधारय समास में। अगला क्वेश्चन है, किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? ऑप्शन है तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास या बहुव्रीहि समास। तो आपका ऑप्शन ए है तत्पुरुष समास, ये आपका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, कर्मधारय समास का उदाहरण है। इनमें से कर्मधारय कर्मधारय समास का उदाहरण है पंच पल्लव, श्वेतांबर, लंबोदर, दिन भर। कर्मधारय समास का उदाहरण इसमें से है श्वेतांबर। अगला क्वेश्चन है, अव्ययी भाव समास का एक उदाहरण यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा? देखिए, यथाशक्ति अव्यय भाव समास है, यथा लगा हुआ है इसलिए ये अव्यय भाव समास हो जाएगा। अब इसका हमें विग्रह करना है। ऑप्शन है जैसी शक्ति, जितनी शक्ति, शक्ति के अनुसार, यथा जो शक्ति। यथाशक्ति का सही विग्रह है शक्ति के अनुसार। अगला क्वेश्चन, अव्ययी भाव समास का उदाहरण है दिनकर, दिन दिन, शुभ दिन या दिनांत। देखिए, अव्यय भाव समास का उदाहरण है दिन दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अव्यय भाव समास का उदाहरण है। ऑप्शन है गृहगत, आचार्य कुशल, प्रतिदिन और कुमारी। तो अव्यय भाव समास का उदाहरण है प्रतिदिन। नेक्स्ट है, अन्य पद प्रधान होता है। तो इनमें से किनका अन्य पद प्रधान होता है, यानी कि जो शब्द हैं वो ना होकर तीसरा शब्द को प्रधानता दिया जाता है। ऑप्शन है अव्ययभाव समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या बहुव्रीहि समास। तो हम जानते हैं बहुव्रीहि समास में हमारा जो शब्द है वह दो, पहला पद और दूसरा पद किसी तीसरे पद की ओर संकेत करता है, उसे हम कहते हैं बहुव्रीहि समास। साग पात में कौन सा समास है? अव्ययभाव समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास या द्वंद्व समास। देखिए साग पात ये दोनों पद प्रधान होते हैं इसमें, तो आपका ऑप्शन आएगा द्वंद्व समास। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। शरणागत पद का सही समास विग्रह होगा। ऑप्शन है शरण और आगत, शरण में आगत, शरण आगत, शरण ही आगत। तो आपका शरण, शरणागत का सही विग्रह है शरण में आगत। अगला क्वेश्चन है विद्यार्थी में कौन सा समास है? ऑप्शन है तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास और द्विगु समास। तो विद्यार्थी में हमारा कर्मधारय समास होता है। अगला क्वेश्चन है वनवास में कौन सा समास है? ऑप्शन है तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास। वनवास में तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन है वनवास का सही समास विग्रह। देखिए वनवास का सही विग्रह है वन का वास, वन के लिए वास, वन में वास या वन को वास। वनवास का सही विग्रह है वन में वास, क्योंकि अगर हम वनवास का मीन्स है कि हम लोग वन में जाते हैं वास करने, यानी कि वनवास। अगला क्वेश्चन है लंबोदर में कौन सा समास है? लंबोदर, ऑप्शन है द्वंद्व समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास या अव्ययीभाव समास। तो वैसे तो लंबोदर में आपका होता है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास, ये क्वेश्चन गलत है। लंबोदर में बहुव्रीहि समास होगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। मुख में, मुख दर्शन में कौन सा समास है? ऑप्शन है द्विगु समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास या बहुव्रीहि समास। तो आपका मुख दर्शन में तत्पुरुष समास है, मुख का दर्शन। अगला क्वेश्चन है माता पिता पद में समास है। ऑप्शन है तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास या द्विगु समास। देखिए माता पिता ये दोनों पद प्रधान हैं, इसलिए आपका द्वंद्व समास होगा। बड़बोला में कौन सा समास है?
ऑप्शन है तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास। बड़बोला, बड़बोला आपका बहुव्रीहि समास होगा। अगला क्वेश्चन है, पीताम्बर में कौन सा समास है? ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास या द्विगु समास। तो पीताम्बर में आपका बहुव्रीहि समास होगा। पाप पुण्य में कौन सा समास है? द्विगु समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास। देखिए पाप और पुण्य ये दोनों पद प्रधान है, इसलिए आपका द्वंद्व समास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमेश्वर में कौन सा समास है? द्विगु समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या अव्ययीभाव समास। परमेश्वर में आपका कर्मधारय समास होगा। अगला क्वेश्चन है, निशाचर में कौन सा समास है? ऑप्शन है अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या बहुव्रीहि समास। निशाचर में तत्पुरुष समास होगा, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, देशांतर में कौन सा समास है? ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास या कर्मधारय समास। देशांतर, तो देशांतर में आपका आएगा बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन है दसमुख, दसमुख में कौन सा समास है? ऑप्शन है कर्मधारय, बहुव्रीहि, तत्पुरुष या द्विगु समास। देखिए दसमुख, दशमुख किसके लिए प्रयोग होता है? रावण के लिए। तो आपका बहुव्रीहि समास आएगा। बहुव्रीहि में होता है दोनों पद किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं। दशमुख, देखिए दस मुख, दस मुख है जिनके, वो है रावण। अब देखिए इसमें कंफ्यूजन ये होता है कि दस, अब नंबर नंबर आ गया दस, तो हम सोचेंगे कि ये तो द्विगु समास है, बिना सोचे समझे इसका हम लोग ऑप्शन कर देंगे द्विगु, लेकिन ये गलत हो जाएगा। द्विगु में नंबर जरूर होते हैं, संख्या, लेकिन पहले हमें समास का विग्रह करना है। विग्रह करने से हमें समझ में आएगा कि वो कौन सा समास है। चलिए अगला क्वेश्चन है, त्रिफला में कौन सा समास है? देखिए त्रिफला, त्रिफला में कौन सा समास था? अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास या कर्मधारय समास। तो त्रिफला में द्विगु समास, क्योंकि इसमें संख्या संख्या बता रहा है।
अगला क्वेश्चन है, जितेंद्रिय में कौन सा समास है? ऑप्शन है द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास। देखिए जितेंद्रिय, इसमें आएगा आपका बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन है, चारपाई पद में समास है। ऑप्शन है द्विगु, अव्यय भाव, तत्पुरुष या बहुव्रीहि। ऑप्शन है चारपाई पद का समास। देखिए चार पाई, अब इसमें भी हमें कंफ्यूजन होगा कि द्विगु समास है या फिर कोई और समास है। देखिए इसमें भी आपका आंसर है बहुव्रीहि समास। क्यों होगा मैं बता रहा हूँ। द्विगु क्यों नहीं होगा? क्योंकि द्विगु संख्यावाचक है, ठीक है, बता रहा है चार है यहाँ चार पाई, लेकिन चारपाई का अर्थ होता है जिसके चार पैर हो, यानी कि खटिया या फिर चौकी। तो जिस वो तीसरे शब्द की ओर संकेत कर रहा है, तीसरा जो पद इसमें होगा वो प्रधान होगा, इसलिए बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन है चतुर्भुज में कौन सा समास है? देखिए चतुर्भुज में भी आप कंफ्यूज होंगे, ये तो द्वंद्व समास, ये द्विगु समास होगा, ये तो इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। इसका भी आपका होगा चतुर्भुज, यानी कि चार भुजाओं वाला, इसका भी आपका आंसर होगा बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, चक्रपाणि में कौन सा समास है? ऑप्शन है अव्ययी भाव समास, बहुव्रीहि समास, कर्मधारय तत्पुरुष या तत्पुरुष समास, सॉरी। तो चक्रपाणि मीन्स होगा चक्र के हाथ में जिनके, जिसके चक्र है हाथ में जिसके, चक्र को धारण कौन किया हुआ? चक्र को धारण किए हैं श्री कृष्ण। ये तीसरे पद, तीसरे प्रधान पद की ओर संकेत कर रहा है, इसलिए आपका आंसर होगा बहुव्रीहि समास। गौशाला में कौन सा समास है? ऑप्शन है तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय या द्विगु समास। गौशाला में आपका तत्पुरुष समास होगा। अगला क्वेश्चन है, गगनचुंबी में कौन सा समास है? ऑप्शन है बहुव्रीहि, अव्ययी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय। ये गगनचुंबी, इसमें आपका तत्पुरुष समास होगा। कमल नयन पद में समास है, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास या तत्पुरुष समास। देखिए कमल नयन, कमल के समान नयन, तो आपका ये होगा कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन है, आजन्म शब्द किस समास का उदाहरण है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या द्विगु। देखिए आजन्म, जन्म से पहले या जन्म तक, तो इसमें आपका अव्ययी भाव समास होगा। जब भी किसी शब्द के आगे आ, यथा इस टाइप के शब्द लगते हैं, वो अव्ययी भाव समास होता है। अगला क्वेश्चन है, पूर्व पद विशेषण होता है तत्पुरुष समास में, बहुव्रीहि समास में, कर्मधारय समास में या द्विगु समास में। देखिए पूर्व पद विशेषण होगा हमारा कर्मधारय समास में। अगला क्वेश्चन है, पुत्र रत्न का विग्रह होगा। पुत्र का रत्न, पुत्र और रत्न, पुत्र के लिए रत्न या पुत्र रूप में रत्न। ठीक है, पुत्र रत्न का मीन्स होता है पुत्र रूप में रत्न। आपका ये आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, परमेश्वर में कौन सा समास है? ऑप्शन है द्विगु समास, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास या अव्ययीभाव समास। देखिए परमेश्वर में तत्पुरुष समास होगा। फ्रेंड्स ये समास पे बहुत ही कुछ, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग इसके सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और इसे अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you friends.